हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? तो आज देखिए मैं आपके लिए बहुत ही खूबसूरत प्लांट लेके आई हूँ, जिसके फ्लावर देखिए कितने ही सुंदर हैं। ये येलो कलर के फ्लावर हैं, इसमें रेड, ऑरेंज और कई कलर आते हैं। ये gaillardia का प्लांट है जो गर्मियों में बहुत ही सारे फूल देता है। आप इसकी अच्छे से मेंटेनेंस करेंगे तो ये आपका बगीचा फूलों से भर देगा। तो इसकी केयर की बात करें कि इसकी समर में कैसे केयर करते हैं, तो उससे पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए। अगर आपको इनके बीज लगाने हैं तो आप फरवरी, मार्च, अप्रैल के महीने में इनके बीज लगा सकते हैं और एक पॉट में आप तीन बीज लगा सकते हैं। अगर आपका पॉट छोटा है, पाँच से छः इंच का है, तो आप उसमें एक ही पौधा लगाइए। अगर आपका पॉट बारह इंच, पंद्रह इंच या अठारह इंच का है, तब आप उसमें एक से ज़्यादा पौधे लगा सकते हैं। तो इस प्लांट की पानी की बात करें तो पानी आप उतना ही दीजिए जितनी मिट्टी गीली रहे, और जब मिट्टी इसकी सूख जाती है तभी पानी दीजिए, ज़्यादा पानी भी जड़ों को गला देता है। धूप की बात करें तो इसको बहुत अच्छे से धूप चाहिए, तभी ये बहुत अच्छे से फूल प्रोड्यूस करता है। कम से कम छः से आठ घंटे की धूप तो इसको ज़रूरी चाहिए। आप इस पौधे को नॉर्मल खाद में भी लगा सकते हैं, जैसे गोबर खाद या वर्मी कंपोस्ट डालकर थोड़ी सी रेत मिलाकर आप इस पौधे को लगाएं तो ये बहुत अच्छे से चलता है। इसके गमले में जो ड्रेनिंग सिस्टम होता है वो अच्छा होना चाहिए ताकि पानी जैसे ही डालें नीचे से ड्रेन हो जाए। इस पौधे में कीट या रोग लगने की संभावना बहुत ही कम रहती है, लेकिन रूट रॉट रोग की समस्या हो सकती है। रूट रॉट मतलब जड़ों का सड़ना। जब हम पानी ज़्यादा देते हैं पौधों को में तो उसकी जड़ें सड़ने लग जाती हैं, जिस वजह से पौधा ख़त्म हो जाता है। इसलिए हमेशा पानी का ध्यान रखें। हरे भरे पौधे पाने के लिए आपको पानी का ध्यान बहुत ही रख, ज़रूरी रखना पड़ेगा, जिससे आपके पौधे अच्छे से चलें। और समय-समय पर आप अपने पौधे की प्रूनिंग भी करते रहें। जैसे जो भी फूल खिलता है आप उसको निकाल दीजिए। जिस तरह से ये मेरा ये प्लांट है छोटा सा, और इसमें देखिए ये फूल एक मुरझा गया है, मैं इसको निकाल दूंगी। अगर इसे नहीं निकालेंगे तो ये सारी एनर्जी ले जाएगा और दूसरी बर्ड्स नहीं बन पाएंगी, ना फूल खिल पाएंगे। आप इसके पत्ते देख रहे हैं बिल्कुल पालक की तरह लगते हैं, लेकिन पालक नहीं है ये। और बहुत ही सुंदर फ्लावर आते हैं। आप इकट्ठा इसको एक पॉट में लगाएंगे तो बंच की तरह इसमें फ्लावर खिलेंगे और बहुत सुंदर लगेंगे। और अगर आपको बीज चाहिए तो आप इसको लगा रहने दीजिए, जब ये सूख जाएंगे तो इसमें बीज अपने आप ही बन जाएंगे। और अगर आपने बाहर से बीज ला के लगाने हैं तो बसंत का फरवरी मार्च का महीना बहुत ही अच्छा होता है, जब ठंड ख़त्म हो जाती है तब आप इसके बीज लगा सकते हैं। तो आपको ये मेरी वीडियो आज की कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Bye bye.